मारते मुस्लिमों को लेकर हमदर्दी का नातक करने और यूपी पुलिस के नाम पर फर्जी विडियो ट्वीट करने पर ओवैसी ने पाकिस्तान के पीम इमरान खान पर हमला किया है वैसी ने इमरान पर निशाना सादेते हुए कहा कि भारते मुसलमानों को भारत का होने पर गर्व है और वो 1947 में ही जिन्ना पैगाम ठुकरा चुके हैं वैसी ने इमरान को पाकिस्तान के मुस्लिमों की फिक्र करने की नसिहत भी दी पैगाम, the message, the wrong theory of जिन्ना शेफ सेना ने देश में हो रहे हैं नागरिक्ता संचोधन कानून के खलाप विरोध पदर्शन का समर्थन किया है शेफ सेना के नेता संजराउत ने प्यम मोधी पर सीधे हमला करते हुए कहा कि प्यम मोधी कहते हैं छात्रों का काम आंदोनन करना न पर भी पड़ेगा राउत के मुताबिक जब जामिया यूनिवर्स्टी में पुलिस घुसी थी तब उधर ठाकरे ने सबसे पहले आपत्ती जताई थी शिफ सेना नेता ने कहा कि जो सच्चा हिंदूस्तानी है उसे किसी से डरने की जरूरत नहीं और ये देश सबका है जिस कानूर के बारे में आप सब के मन में डर है वो कानूर सिर्फ मिसल्मानों के खिलाप में है 30% हिंदू भी 30% हिंदू इस देश चाहे असाम हो चाहे वेश्वंडाल हो चाहे ओरिशा हो चाहे महाराश्टा हो 30% हिंदू उसके लिचे आने वाले है और इस सब के लिए खत्रेती घंटा है राजिस्तान के कोटा के बाद जोदपूर में भी इलाज के दौरान 146 बच्चों की मौत का मामना सामने आया है हाला कि ये आकड़ा जिले के ऐसे मेडिकल कॉलेज और उससे जुड़े दूसरे अस्पतालों को मिला कर बताया जा रहा है लेकिन सिर्फ उमेद अस्पताल में ही दिसंबर महिने में 41 मासूम बच्चों की मौत हो चुकी है इलाज की उपलब्द व्यवस्ता को लेकर कई सवाल खड़े कर रही है हाला कि मेडिकल कॉलेज का दावाए के जिन बच्चों की मौत हुई है उन्हें बहुत गंभीर हालत में अस्पताल में भरती करवाया गया था जोड़पुर के मेडिकल कॉलेज में हर साल करीब पचास उजार बच्चों को इलाज के लिए लाया जाता है लेकिन अगर वैसे आप उच रहे हैं तो इस ओनी फॉर्टीवान नुमेद हॉस्पिटल नर्सरी आई शुद नोट से फॉर्टीवन ओनली विकॉस एविन फॉर्टीवन एवरी चाइड वरस एवरी चाइड इस इंपॉर्टेंट एंड लेट में चैन लगाते हैं कि हर बच्चे को बचा लें कि तो कुद्रत का नि तो यह आकड़ा ही रहता है कभी कम भी हो जाते है 33, 37, depending upon number of deliveries तो थोड़ा सा आकड़ा बर रहता करीब करीब इतना ही राजिस्तान के कोटा के बाद आप बिकानेर में अस्पताल में बच्चों की मौत की खबर है बिकानेर के पीबीम अस्पताल में दिसम्बर के महिने में 162 बच्चों की मौत हो चुकी है तो बिकानेर का ये मामला है और पीबीम अस्पताल में 162 बच्चों की मौत हो चुकी है दिसंबर से लेकर जन्वली तक और इस सब के बीच बेका नेर में भी इसी तरह का मामला सामने है और यहां पर जो आंकड़ा सामने है